लोहरी की पर्व पर करनाल पहुँचे मुख्यमंत्री उठाया बड़ा मानवी अकदम, देर रात अपने काफिले और जिला प्रशासन के अधिकारियों के साथ सीम मनोहर लाल करनाल के रेल्वे स्टेशन पर पहुँचे. रेल्वे स्टेशन पर रात गुजारने वाले बेसहरा और गरीब लोगों को ठंड में कापता देख मुख्यमंत्री ने उन्हें कंबल वित्रित करने के प्रबंद किये लेकिन जब लोगों से बातचीत की तो मालूम हुआ कि उनके पास रहने का कोई ठिकाना नहीं है और पिश्टित व्यवस्था की जाए उन्होंने भोजन, कंबल वान्य जरूरी सामानों के समान के लिए के लिए धाय लाक रुपे देने की गोश्ना की आपने काम के साब से दिन में काम करेंगे और रात्री के समय उनको रहनबसेरे में पूरी वश्थान की ठेलाने की जाएगी इसलिए आगे भी इनको रोजवार मिलता रहे इसकी विवस्थाम करेंगे लेकन सर्दी सर्दी इस परकार की रात्री को बाहर खुले में सोना यह वास्तमी बड़ा एक ऐसा दृष बड़े तिंतावा दृष है सर्दी स्वाफ होने के बाद जहां यह जाना चाहेंगे स्टेशन पर ही अगर भार एक पार्किंग की जगह कोई कच्छा शेड बना दिया जाए रहन पर बना दिया जाता है कि दिन में अपना कई काम करेंगे और दूसरे प्रदेशों के लोग ज्यादा थे लेकिन जिस तरह से आपने इनिशेटिव लिया है दूसरे प्रदेशों के लिए जाए बहुत प्रदेशों में इस परकार के बिरुजगारी और इस परकार के जो गरीबी के लोग रहते हैं उनको शायद वहां काम मिलता नहीं है तो जगा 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 हमको काम मिलने के संभावना होती है वहां वो पोँचते हैं इसलिए हम इसमें ऐसा कुछ कहेंगे कभी कहीं करके लोग नहीं करेंगे आकर मानुता किनाते से गरीब लोग की वस्ता जहां भी कोई रहता है तो तुरंत पूरिति जाने के लिए अगर मानुत। पैसलों जास अमाने को मिल जाए हुँ कि अधिप्टी यानि जो हमारा डिस्टे का अधिशेहन है, वो सिवस्ता कुगा है, शुप्टी हुआ